Haryana congress में लोकसभा उम्मीदवारों की लिस्ट को लेकर पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा और SRK गुट में जारी घमासान रुकने का नाम नहीं ले रहा है। पार्टी हाईकमान इस घमासान का समाधान कराने में जुटी हुई है, लेकिन हालात देखकर लग रहा है कि ये घमासान कुछ दिन और चलेगा। haryana congress के लोकसभा उम्मीदवारों की लिस्ट फाइनल करने को लेकर बीते 10 दिनों में तीन केंद्रीय चुनाव समिति की मीटिंग हो चुकी है, जिसमें हरियाणा स्क्रीनिंग की पहली कमेटी की मीटिंग में कुछ सीटों को लेकर पैच फंसा हुआ था, जिसको सुलझाने के लिए हाईकमान ने पार्टी के सीनियर नेताओं के अध्यक्षता में सब कमेटी बना दी थी। वहीं अब कमेटी ने भी अपनी नई रिपोर्ट में कुछ नए नाम जोड़ते हुए पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे को वो रिपोर्ट सौंप दी है, लेकिन इन नामों पर अंतिम मोहर नहीं लगी है। सियासी गलियारों में इस बात की सुगबुगाहट है कि तीन मीटिंग के बाद भी भिवानी, महेंद्रगढ़ और गुरुग्राम हिसार लोकसभा सीट पर पैच फंसा हुआ है। हो सकता है कि 25 अप्रैल के बाद ही उम्मीदवारों की घोषणा की जाए। अब पार्टी हरियाणा में एक और अंतिम सर्वे करा रही है। इसी सर्वे के आधार पर नए सिरे से नाम तय किए जाएंगे। हरियाणा में नौ सीटों पर प्रत्याशियों के नाम तय नहीं होने के चलते congress हाईकमान हरियाणा में सर्वे करा रही है। ये सर्वे खासकर भिवानी, महेंद्रगढ़ और गुरुग्राम की सीटों के लिए हो रहा है। संभावना है कि आगामी एक या दो दिनों में सर्वे रिपोर्ट आ जाएगी और इसी रिपोर्ट के आधार पर प्रत्याशी तय किए जाएंगे। बता दें, प्रदेश में दो सीटों पर congress प्रत्याशियों को लेकर पैंच फंसा हुआ है। गुरुग्राम से पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा अभिनेता राज बब्बर का नाम लेकर आगे बढ़ रहे हैं, जबकि kumari selja गुट पूर्व मंत्री कैप्टन अजय यादव की दावेदारी को मजबूत बता रही हैं। इसी प्रकार भिवानी सीट पर श्रुति चौधरी के लिए kumari selja, रणदीप सुरजेवाला और kiranchoudhry लॉबिंग कर रहे हैं, जबकि हुड्डा यहां से महेंद्रगढ़ से विधायक राव दान सिंह को टिकट दिलाने पर अड़े हुए हैं। इसके अलावा हिसार सीट पर भी विवाद है, क्योंकि यहां से भी सभी दलों ने जाट समुदाय के चेहरों पर दाव खेला है। ऐसे में congress पूर्व सांसद विजेंद्र सिंह को टिकट देगी या नहीं, संशय बना हुआ है। हुड्डा यहां से पूर्व मंत्री व सांसद जेपी को टिकट दिलाना चाह रहे हैं। congress में टिकटों को लेकर मचे घमासान के बीच ये भी तर्क दिया जा रहा है कि haryana congress के सभी दिग्गज चेहरों को लोकसभा चुनावों में उतारा जाएगा। हालांकि अधिकतर बड़े चेहरे लोकसभा के बजाय विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए कह रहे हैं। हुड्डा गुट ने kumari selja को लोकसभा चुनाव लड़ने का प्रस्ताव रखा, जबकि SRK गुट पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा को चुनाव लड़ने के लिए कह रहा है। वैसे तो अब यह फैसला rahulgandhi पर छोड़ दिया गया है, लेकिन जहां अब लिस्ट को लेकर congress के नेता और कार्यकर्ताओं में बेचैनी बढ़ रही है, तो वहीं विपक्षी दल congress को गुटबाजी के चलते निशाने पर ले रही है। अब फाइनल निगाहें टिकी हैं rahulgandhi के फैसले पर। अब ये देखना होगा कि congress पार्टी के भीतर चल रहे घमासान आखिर क्या रंग लाता है और इस पर आपका क्या सोचना है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।